आप देख रहे हैं मदर्जाइका में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नूडस के पकोड़े बनाना यह चटपटा नूडस है मेरे पास दो पैकेट मेंने वाइल कर लिये हैं बेसन एक अलू को मैंने ऐसे बारीक कश कर लिया है एक छोटा सा दर्मियना सा प्याज तीन अदर सबस मिर्चे गरम मसाला सुरख मिर्च पिसा हुआ धनिया कुलोंजी अजवायन सोरी नमक और दानेदार धनिया बीठा सोड़ा चले मैं आपको तैयारी बताती हूं यह देखें इसकी मिक्सिंग ऐसे करनी है इसमिल्ला रह्मन रहीं इसको आपने फुल कुप करना है नूड़ास को ऐसे अब इसमें जो मैंने कश करके आलू रखा हुआ था वो डानने लगी हूँ यह देखें आपने इतना बारीक इसको कश करना है यह प्याज है एक दर्मियाना सा और यह सबस मिर्चे हैं और यह सारे मसाले जो हैं वो मैं मिक्स ऐसे करके इस पर डाल दूँगी मीठे सोड़े से यह थोड़े से करंची बनते हैं अब इन्हें मैं मिक्स कर लूँगी बिस्मिल्ला रहानी रहीं झाल रहे हिए और अब इसमेर बे माइन बश्म दालना है बश्मिल्ला चाइए यह 7 तो चार से पांच चम्मच इसमें बेसन जाएगा और पानी कमちゃ में जाएगा प्रानी नीस है डालना है अब भांच मिनट के लिए झोड़ा दे ना है पर इसको मिक्सड़करय करना है यह देखें इसकी इच्छा तरीके से मैंने मिक्सिंग कर ली है मिक्सिंग आहाथ से ही ज्यादा अच्छी होती है चम्मत से नहीं यह रमजान है माशाला आज से छेमा रोजा है और मैं चाहती हूँ कि मुन्फरीद से कोई पकोड़े बनाओं जो आप लोगों को भी अच्छे लेंगे और बचों को भी अच्छे लेंगे अक्सर बचे मैगी पसंद करते हैं बिस्विल्ला रहाने रहें यह देखें यह मैं आपको बना कर दिखा रही है जब आपने पकोड़ा बनाना है अमेजे को ऐसे हाथ पर उठाएं और यह अंगूठे की मदद से पकोड़े बनते हैं यह देखें आपने ये ऐसे आपने गूठे की मदद से पकोड़े बनाने हैं अबेजा आप हाथ पर उठाते जाएं और ऐसे उसको कहीं कहीं पे डालते हैं यह मैंने नूडल्स पकोड़े अपने पौता पौती को बना कर दिये थे उने बहुत होते के लगे हैं झालते हैं झालते हैं झाल झाल बना कर बताईएगा कैसे बने हैं इन्शाला तरह इस रमजान में आपके लिए बहुत मुन्फरीद डिशे लेकर आँगी ये बना कर देखेगा बहुत टेस्टी बने हैं तो रमजान में दौाओं में याद रखेगा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू कीजिएगा अल्मजाद इस